जब से इरान ने इसराइल पर तीन सो से ज्यादा घातक ड्रोंज, रॉकेट्स, क्रूज और बैलेस्टिक मिसाइलों से हमला किया है तब से ही पूरे मिडिलीस्ट में एक बड़े युद्ध का खत्रा मंड़ा रहा है यहां तक कि इस हमले के बाद इसराइली प्रधान मंत्री बेंजमिन नेतनियाहू एलान कर चुके हैं कि वो इरान से सीधे युद्ध की तैयारी कर रहे हैं उनका कहना है कि इसराइल और इसराइल की जनता कमजोर नहीं है वो इरान के इस हमले का मूँ तोड़ जवाब देंगे लेकिन इस हमले को लेकर पूरी दुनिया अब दो खेमों में बट गई है एक तरफ अमेरिका की अगवाई में पश्चमी देश इसराइल के साथ खड़े है वहीं दूसरी तरफ कुछ अरब देश इरान के साथ है लेकिन इस पूरे जगड़े में रूस और चीन ने सीधे सीध मिडिलीस्ट में बढ़ती अर्स्थिरता का ठीकरा पश्चमी देश उपर फोड़ा है तरसल इरान के इस हमले को लेकर अब रूस के विदेश मंत्राले का आधिकारिक बयान आया है जिसमें रूस के विदेश मंत्राले ने कहा है कि 14 अपरेल के शुरुवाती घंटों में इरानी विदेश मंत्राले के मुताबेक ये हमला संयुक्त राश्र के चार्टर के अनुच्छेद इक्यावन के तहत किया गया था जो इलाके में इरानी टार्गेट्स पर हुए हमले के जवाब में था एक अप्रेल को दमिश्क में इरानी दूतावास पर हमला हुआ था जिसकी हमारे देश ने एक कड़ी निंदा की थी दुर्भाग के वश पश्चमी देशों द्वारा अपनाए गए रुक से सुरक्षा परिशद इरानी दूतावास पर हुए हमले को लेकर कोई उचित प्रति क्रियान नहीं दे पाया था आपको बता दे कि रूस के विदेश मंत्राले ने ये भी कहा कि रूस इलाके में गंभीर रूप से खतरनाक संगर्ष बढ़ने को लेकर चिंतित हैं मिडिलीस में कई अंसुल जे मुद्दे हैं जो कई बार गैर जिम्मेदाराना उक्सावे वाल को राजनितिक और राजनिक तरीके से सुल्जाने के लिए कहते हैं हमें विश्वास है कि रचनात्मक सोच रखने वाली अंतर रास्ट्रिय संस्थाएं इसमें योगदान देंगी वहीं दूसरी तरफ चीन ने भी मिडलीस्ट में हालिया घटना करम को लेकर चिंता जाहिर की है लेकिन चीन ने प्रभावशाली देशों से इलाके में तनाव को स्थिर करने के लिए कहा है चीन के विदेश मंतराले का कहना है कि वो मौझूदा संघर्ष को लेकर गंभी रूप से चिंतित है चीन ने अपने बयान में कहा कि हम सभी पक्षों को सैयम बरतने का अनुरुद करते हैं और संघर्ष को आगे रोकने के लिए सैयम बरते हैं मौझूदा हालात गाजा संघर्ष की वज़ा से हुए है सैयुक्त राज सुरक्षा परिशत के रिजेल्यूशन 27-28 को लागू करने में अब देरी नहीं होनी चाहिए और अब संघर्ष जरूर खत्म होना चाहिए चीन अंतर राश्य समुदाय विशेश कर प्रभावशाली देशों से अनुरोध करता है कि वो इलाके में शान्ती और स्थिर्ता स्थापित करने में रचनात मगभूमिका आदा करें आपको बता दे कि चीन और रूस दोनों ने ही इरान के इसराइल पर हमले की निंदा नहीं की है बलकि रूस ने इरानी दूतावास पर हुए हमले की पहले ही निंदा की थी और ये दोनों ही देश संयुक्त राश्य सुरक्षा परिशद के स्थाई सदस्से है और इन दोनों ही देशों की विदेश नीती अमेरिका के बिलकुल उलट है और इरानी हमले से पहले अमेरिकी राश्पती जो बाइडन ने एलान किया था कि वो इसराइल को लोहे का सुरक्षा का वजदे रहे हैं कि वो खातौ था कि आते ने में शcción चालट है हम आते जै आते हैं युर्रण है कमें ध kaikki ने ने में कि वोबने ने इनके ने हैं